गुड़ीविंग आपका स्वागत है हेल्थ टिप्स के एपिसोड नमबर ग्यारह में आमपार पर ये माना चाता है कि एक दुन में दो से ज्यादा बार चेहरा धोना फाइदे मन्द है लेकिन आपको ये जान करके हैरानी होगी कि ये बिल्कुल भी सच नहीं है जी हां दोस्तों याद रखें कि अगर आपकी तो अच्छा ओईली है तो भी आपने जो चेहरे को तीन से ज्यादा बार अगर धोलिया तो वो आपके लिए हानिकारक हो सकता है जी हाँ चलिए जानते हैं कि आपकी जो skin है उसके type के हिसाब से चेहरे को दिन में कितनी बार आपको धोना चाहिए सुबा चेहरा धोना दोसर जब आप सुबा उठते हैं तो अपने चेहरे को पानी से धोलें आप चाहें तो किसी भी mild face wash से आपका चेहरा आप wash कर सकते हैं सुबा चेहरा धोना लाजमी है क्योंकि वो skin pores इसको साफ करेगा और इससे आपको एकदम freshness महसूस होगी दोपहर में चेहरा धोना क्या आपकी skin oily है अगर हां तो आपको अपने तवचा विशेशक्य से सलाह ले लेनी चाहिए आप चाहें तो ठंडे पानी से भी चेहरा साफ कर सकते हैं और दोपहर में ठंडे पानी से अपना चेहरा धोने से आपको ताजगी महसूस होगी और साधी साथ आपका जो चेहरा है उससे अतरिक्थ जो oil है तेल है वो भी हट जाएगा कम से कम घर लोटने के बाद चेहरा धोना बहुत ही ज्यादा जरूरी है या फिर अगर आप बाजार से घर वापस लोट कर आए हैं या कहीं बाहर से घर वापस लोट करके आए हैं तो नहाना भी आपका उचिज रहेगा इससे आपकी ठकान भी दूर होगे और आपके चेहरे की सारी गंदगी साफ हो जाएगी तो दोस्तों इन बातों का रखें खयाल और चेहरे को साफ करने के लिए हर बार फेस वाश का इस्तमाल करना सही है या नहीं ये बात भी हम आपको उदा देते हैं फेस वाश में दरसल मौजूद होते हैं रसाइनिक तत्व जो आपकी त्वचा की कोमलता और प्राक्रितिक चमक को छीन भी सकते हैं ऐसे में गुंगुने पाने का उपयोग करना बहुत ही सही होता है यदि आप चाहे तो अपने चेहरे को बेबी सोप से भी धो सकते हैं उमीद करते हैं कि इस वीडियो में बिलने वाली यह जानकारी को आप सिर्फ अपने तक नहीं रखेंगे बलकि इसे अपने सभी दोस्तों और एवं आसपास के लोगों के साथ भी शेर ज़रूर करेंगे आज की ये इंफोर्मेशन आपको कैसी लगी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंच करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले कल फिर मिलते हैं इसी समय रात आथ बजे अगले एपिसोड के साथ धन्यवाद